साब्धान आज की इस वीडियो में हम सेखने वाले हैं कि चांधी क्या या फिर सोना क्या calculation कैसे करते हैं इस वीडियो में आप देख पाऊगे कि Joyler's का Calculation का घोटाला किस परकार से होता है यानिकि किस परकार से जो सोना चांदी बेशते है और हमारे साथ calculation में घोटाला कर देते हैं आप बिल्फू practical समझ पाओगे चांदी हो या फिर सोना हो calculation का जो तरीका है वो सेम रहने वाला है सही calculation कैसे करे चांदी का दाम कैसे निकाले 190% का जो है making charge क्यों यानि कि ऐसी कौन सी बस्तू मेंने खड़ीदा जिसमें 190% का making charge लगाया गया यानिकि जितनी की बस्तू नहीं है उससे ज़्यादा तो इसका making charge है तो comment box में आप comment करके बताओ कि सबसे ज़्यादा जो कमाई करते हैं इस दुनिया में वो कौन से बेक्ती है वो कौन से category के बेक्ती है जो सबसे ज़्यादा कमाई इस दुनिया में करते हैं इस वीडियो में जो calculation में करने वाला हूँ 100% वो सही तरीका है अगर आप उस तरीके से calculation करके लोगे कोई भी सोना हो या चांदी हो तो आपके साथ scam नहीं होगा और आपको सही calculation के जरिये सही पैसा आपको पे करना होगा जहिन friends मैं हूँ मनोज और आप देख रहे हैं गमडर एडू गमडर एडू में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो का टॉपिक है चांदी या सोने का दाम कैसे निकाले अब जो भी यहाँ पे बातें बताऊंगा उसको आप ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे क्योंकि यहाँ पे mathematics है और कुछ चीजे convert करनी है तो थोड़ा आप बारी की नहीं देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा और जो भी बेक्ती लगता है कि बोरिंग हो रहे है वो mutual fund में invest करते हैं तो आपको नहीं देखना है तो आप मत देखे लेकिन क्या करना है कि आपको concept को ध्यान से समझना है और देखोगे तो guarantee से कहता हूँ बहुत कुछ आप इस वीडियो से सिख के जाने वाले हो देखिए सोना हो या फिर चांदी हो ये concept क्लियर कर लेना है आपको और concept क्या है पहला जो concept है एक केजी बराबर 1000 ग्राम होता है ये आपको याद रखना है एक किलो का जो बटा होता है और छोटा छोटा सो सो करके अगर 1000 ग्राम हम एक तरफ चड़ा दे और एक तरफ तराजव में एक किलो का बटा चड़ा दे तो दोनों का वेट बराबर होगा इसलिए बहुत सारी लड़कियों में स्क ग्राम होता है यह में कॉंसेप्ट है और मैं यहां पर प्रूफ भी दिखा रहा हूं आप देख सकते हैं कि एक केजी बराबर एक केजी बराबर हजार ग्राम है जो कि यहां पर पूरा दिखा दिया दूसरा जो concept है वो क्या है कि एक gram यानि कि एक gram बरावर में 1000 miligram होता है यह इसको हम miligram से क्या करेंगे डिनोट करेंगे तो एक gram बरावर 1000 miligram होता है इसको आपको याद रखना है या फिर अच्छे से याद कर लेना है ताकि आगे जाके आपको समझने में कोई problem ना हो अगर यहाँ पर बात करें देखिए एक ग्राम बरावर में हजार मिलिग्राम तो बिल्कुल पुरूफ आपको दे दिया मैंने चलिए आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिस करते हैं एक केजी बरावर जब हजार ग्राम होता है तो जोयलर्स जो है चांदी का दाम कैसे निकालते हैं या फिर हम लोगों को निकालना हो तो चांदी का दाम कैसे निकालेंगे सोने का दाम कैसे निकालेंगे वो सब सिखेंगे तो यहाँ पर यह जो बिल आप देख रहे हो यह बिल चांदी आप लेते हो तो 90 रुपे जो है आपको pay करना होगा यानि कि pay तो GST और making chance दोनों को मिला के करना होगा एक 90 रुपे चांदी की value होगी एक ग्राम तो 90 रुपे परती ग्राम चांदी का दाम बताया जोलर्स ने आप आगे बढ़ते हैं इतना concept आपको समझ में आ गया क्योंकि इसी के base में हम calculation करने वाले हैं तो एक केजी बराबर में 90 रुपे आप बोलोगे यह कैसे निकाला आपने तो जब एक ग्राम चांदी का दाम जो है 90 रुपे है तो उसको 1000 ग्राम से गुना कर दो आपका आजाएगा 90 रुपे तो जब 90 रुपे आ गया तो एक केजी बराबर में 90 रुपे तराजू में और यहां पर रख देंगे चांदी का एक बट्टा ठीक है जो की एक केजी का ही होगा तो दोनों का जो बेट होगा वजन होगा वो बराबर होगा एक दम तराज़ बिल्कुल बराबर इक्वल दिखेगा यह आपको समझ में आ गया चांदी का दम वो 90,000 पर यहां पर रहेगा इस जगह पर तो जब ऐसे बराबर में रहेगा और जब हमें यहां पर एक ग्राम का दम निकालना होगा क्योंकि जब ऐसे हम बराबर में निकालेंगे तो हमारा एक ग्राम का दम निकल कर आ जाएगा तो एक ग्राम का दम निकालने जरूरी है, जैसे आपको दो यूनिट पता हो जाएगा, जैसा हम यहाँ पर ग्राम निकाल लेंगे तो नव्य हजार, बटे में एक हजार जब रखेंगे, जैसे हम इसको behागा देंगे तो जो काट के 90 रुपे आ गया परती ग्राम यानि कि एक ग्राम चांदी का जो दाम है वो 90 रुपे आ गया तो हमने ग्राम भी निकाल लिया और यानि कि ग्राम चांदी का दाम निकाल लिया पर इनके साथ जो है हमारा मैच हो गया और बिल में देख सकते हैं अमाउंट 800 रुपे का यहांगे तीन ग्राम हमने चांदी लिया तो यहां पर ग्रोस वेट जो है 3.045 है यह मिली ग्राम में हो जाता है लेकिन यहां पर नैट इन्होंने कर दिया चांदी है इसलिए यहां प को फिर याद रखे है तो यहां पर कुछ इंटरनेट के माध्यम से आपको मैं यहां पर दिखा दू कि एक केजी चांदी का दाम कितना है या फिर आठ मिली या फिर आठ ग्राम चांदी का दाम कितना है तो देख सकते हैं आठ ग्राम जो चांदी का दाम है आठ सो चपन तो एक लाग साथ हजार रुपए एक केजी चांदी का दाम है तो इस हिसाब से आप निकाल सकते हैं कि एक सो साथ रुपए पर्ति ग्राम हो जाएगा और यह ये स्टेडे हैं तो यह आप चेंज होता रहते हैं तो इसमें ज्यादा ध्यान देनी की जुरूत नहीं है तो हमें 10 ग्राम चांदी आपका 1070 रुपए में मिल जाएगा लेकिन यहाँ पर जो मेकिन चार्ज और जीस्टी ही आपको मार देते हैं बरना आप घर में चांदी ही चांदी सोना ही सोना आप भर लो तो यह आपको बिल्कुल किलियर हो गया अच्छो से अब मिलिग्राम समझो आप आप ने ग्राम समझ लिया ग्राम का रेट भी आपको निकालना आ गया लेकिन मिलिग्राम में ही सारा कुछ जोल होता है और यहाँ जिसने ध्यान नहीं दिया उनके साथ घोटाला भी हो सकता है तो 1 mg बराबर में 1000 mg जो कि मैंना भी आपको convert करकе बताया और आप यहाँ पर भी देख सकते ह completed 1 g बराबर में 1000 mg तो हम mg से इसको नोट कर सकते है तो 1 mg कैसे निकाले आनकी 1 mg का दाम कैसे निकालेंगे अभी समझेंगे एक मिली ग्राम चांदी का दाम निकालना है तो एक ग्राम बरावर जब हमारा 90 रुपे है यह आपको बिल्कुल अच्छे से किलियर है अब आगे समझो एक मिली ग्राम निकालना है तो एक मिली ग्राम में कितना होता है तो एक ग्राम में कितना होता है तो 90 रुपे हमें देना होगा ये बात आपको clear है अगर clear है तो जल्दी comment box में लिखेगा कि एक ग्राम चांदी अगर खरी देंगे तो 90 रुपे देंगे तो एक ग्राम चांदी हमें मिल जाएगा अभी मैं making charge और GST की बात नहीं कर रहा है तो जब एक ग्राम बराबर 1000 मिली ग्राम होता है चाहे आप इसके बराबर में इसको रख दो चाहे इसके बराबर में इसको रख दो चाहे 90 रुपे के बराबर में 1000 मिली ग्राम रख दो तो हमने वही काम करा कि 1000 मिली ग्राम बराबर में 90 रुपे तो यह जब हमने रख दिया और यहां पर जैसे यह बटे में आया इधर से घूम के बटे में आ जाता है तो 90 बटे में 1000 और जैसे इसको काटेंगे तो 0.09 रुपी आ जाएगा यानि कि यह पैसे में आ गया तो मिलीग्राम का भी हमें जो है दाम पता चल गया यह हमारा कितना ह कितना हो गया एक मिलीग्राम चांदी का डाम कितना हो गया जिरो पॉइंट 0 información पर अब यह रुपे आपने आसानी से निकालोगे जैसे में लिए आप नप्बे रुमाना तो वह चांदी आप देख लिगेव बेदी ब्लाइव लाग रख सकते हैं दो लाग रख सकते हैं जो भी उस टइप उसकी वैल्यू होगी और नभी रुप्य के जगे में जो आपका निकल के आगा एक ग्राम की दाम वह आप उसको रखोगे इस हिसाफ से हमारा एक मिलिग्राम चाणी का जो दाम निकल कर आया वो वहाँ पे 10 पॉइंट कुछ एक रखके निकाले तभी आपका निकलेगा कि कोई 10 जो है 0 के बाद पॉइंट के वहाँ वैल्यू नहीं होती तो पे करना होगा यानके 3 ग्राम अगर हम कोई भी रिंग लेते हैं अंगूठी बगारा लेते हैं तो मेकिंग चार्च प्लस में GST सबको मिला के हमें कितना रुपे जो है वह जो जो देना होगा सेकेंड जो है कोईशन है कि 3.25 यानकि ये तो 3 ग्राम हो गया ये वाला जो वैलू है ये 3 ग्राम हो गया और ये हमारा मिली ग्राम में हो गया तो 3.25 ग्राम रिंग चान्दी का जो दाम है वो GST प्लस मेकिंग चार्च के साथ कितना रुपे हमें पे करना होगा तो यहाँ पे अक्सर सिंपल वाला तो आप निकाल लेते हो लेकिन जो पॉइंट में जो बच जाता है जैसे 3.25 आजा है 3.85 आजा है इसी पे ही जो है आपके साथ स्कैम हो जाता है कैसे होता है अभी आपको समझ में जरूर आएगा देखिए 3 ग्राम का दाम जो है हमें नि कर दिया क्योंकि हम 3 ग्राम का निकाल रहे हैं तो यहाँ पे 270 रुपय आ गया समझ के देखिए कि एक ग्राम का दाम 90 रुपय है तो 3 ग्राम का दाम कैसे निकालेंगे 3 से गुना कर देंगे चाहे आप 90-90 को तीन बार जोड देजिए तब भी आपका 270 रुपय आजाएगा ऐसे भी आप निकाल सकते हैं यहाँ पे मेकिंग चार्ज है तो मेकिंग चार्ज जो है यहाँ पे कितना है वह 190 परसेंट का मेकिंग चार्ज है अब आप सोच रहे होगे कि 190 परसेंट का मेकिंग चार्ज ओभी चांदी के रिंग पर वह कैसे पॉसिवल है तो यह जो रिंग खरिदी तो उसमें 190% का making charge लगाया मैंने पूछा तो कह रहे कि इसमें जो coating होते हमें costly पड़ता है तो जब 190% का making charge होगा तो अभी आगे जाके देखिए क्या फर्क होगा ये आप समझेंगे तो हमने 270 रुपे 3 ग्राम चांदी का जो है लिए आगे देखते हैं 513 रुपे हमारा हो गया making charge 190% प्लस में 270 रुपे जो है चांदी का दाम तो हमने इस दोनों को अब सरकार क्या कहती इसको आप समझें GST के मादम से कि इन सब अगा उनको जोड़ो और जोड़के जब आप final bill पे करोगे तो उस पर हमें जो है GST चाहिए ये तो ऐसा भी हो सकता था ना ये कैसा हो सकता था कि 190% जो है हमारा making charge हो गया प्लेस में 3% हम जोड़े तो यह आ जाता है 193 रुपे सोरी यह आ जाता है 193 परसेंट और जब यह 193 परसेंट आ जाता तो आगर इस हिसाब से हमें अगर calculation करते हैं तो calculation भी हमारा easy हो जाता साथे साथ में हमारा यहां पर जो अमाउट जो है यह जो पान्सो तिरे रुपया है तो कम minimum जो है फर्क पड़ता यानि कि इससे काम आता लेकिन यहां पर पहले making charge पर निकाल लिया फिर making charge जोड़के जो amount आ है उस पर 3% निकाल रहा है सरकार भी यहां पर तेज है और mutual fund में आप पैसा invest करते हो तो वहां पर जो short term tax है वो 20% का है और long term जो tax है वो 12.5% का है तो देख रहे हैं न यहां पर और सोना खरीदने जाओगे तो 3% इसलिए में लोग क्या करते हैं जब वो संपूर्ण हो जाते तो सोना भर-भर के खर लिया और 30% का ब्रहें जी स्थी निकालने हैं तो यहां पे 1803 रुपे में में 30 का हअ निकल कर आया तो आपने देखा कि तीन गराम जो है चांडीका ज्याम कितना निकल गाए 800 6% और यहां पे देख सकते हैं कि जो भी मैंने जो प्राइस दिया वह 800 पे दिया है बिल में टैली वेली सब करके आप देख सकते हैं आप जो छे रुपे जो है जो जोईलर्स ने डिसकाउंट दे दिया क्योंकि केल्कुलेशन उसको भी समझ नहीं आ रहा था तो करें चलो कोई बात नहीं आप 6 रुपे मत दो टोटल जो राउन फिगर में 800 रुपे दे दो बताओ आपके साथ भी ऐसा होता है कि नहीं होता है क्योंकि यहा जोलर्स तो बहुत अच्छा है 6 रुपे हमें डिसकाउंट दे दिया उस 6 रुपे के चक्कर में आप बहुत सारा अपना नुक्सान करा लेते हैं तो इसलिए एकदम सटिक केल्कुलेशन करिए और सही तरीके से करिए और सही पैसा दीजे चाहे पॉइंट पे क्यों आए आ आपको घोटाला के जरिये काट लेते हैं आपने देखाtt 30 ग्राम झारव निकाल लिया यह आपको याद रखना कितना है संधी कर दीघाम करें जो हुए इसको ہے ऑप किस परकार से उनका calculation के जरिया हमें जो है काफी amount का चुना लगा देते हैं अब हम समझेंगे यहाप जोईलर्स का जोल किस परकार से इस दुनिया में जो है यहाँ पर कुछ ना कुछ extra amount आपको pay करना होगा तो जो जो calculation करते हैं यहाँ पर सीधा सीधा वह सोचते हैं कि 3 ग्राम 25 मिली ग्राम है तो यहाँ पर 3.25 calculator में दवाएंगे और सीधा 90 से गुना करेंगे क्योंकि एक ग्राम चांदी कदाम कितना होगे 90 रुपे तो गुना करके यह क्या करते हैं दो सो बाने रुपे 69 पैसा निकाल के दे देंगे यह जो है without GST है अब GST के साथ कैसे करेंगे वो लोग देखें मेकिंग चार्ज जोडेंगे 190 परसेंट का एक सो बाने रुपे 5 पे जो मेकिंग चार्ज आप जोड़ोगे तो यहाँ पे मेकिंग चार्ज क करेंगे जब 3% का GST में आप देख सकते हैं यहां पर 848 रुपे क्योंकि इसको जोड़के 848 रुपे बन गया उस पर जो है में 3% का फिर से GST देना है तो यहां पर सब कुछ काट कूट के जो आया 25.44 पैसा आगिया 25 रुपे 44 पैसा 25 रुपे 44 पैसा 25 रुपे 44 पैसे को औ और आड़ाउन करेंगे जब इसको एड़ाउन करेंगे एड़ाउन करने के बाद 870 रुपे 69 पैसा आ जाएगा तो इस तरीके से आपको बोल देंगे और यहीं अमाउन्ट फाइनल आपको पे करने के लिए बोलेंगे जो कि यह तरीका बिल्कूल भी गलत है सही तरीका नह लग से निकालेंगे और ग्राम का अलग से निकालेंगे क्योंकि यहां पे आप खरके देख लेजिए डिफ्रेंट आएगा इंगा और अगर आपको दिक्कत लगती है तो आप उनसे बोलिए आप नहीं मानते तो वौइट पेटर में लिखके दो और फिर जो गूल्ड का ज जो दाम है हमें पता है कि आपको मालूम है अभी आपको निकाल कर दिखा तीन bringing का जो डाम है आठ सो छी रुपे spirit.49जाज पैसे हैं यह बिड्ड ज्यस्टी और making चार्ज के साथ है अभ statewide पंचिस है जो क्वाला है इसको हम इलग से करूंड पचीस फिटतर पिएक मिलिघाम का दाम पता है तो फिर मिलीONG्स है पचांड़ तो 25 मिलिग्राम था यह unit जो है 25 मिलिग्राम में था 25 मिलिग्राम गुने में 0.09 तो इसको जैसे हम गुना करेंगे तो हमारा जो value निकल कर आएगा वो कितना निकल कर आएगा 2.25 पैसा जो कि इसमें making charge और GST भी नहीं है अब इसमें हम जोडेंगे making charge तो 2.25 आ गया तो इसमें making charge 190 पर का जोडेंगे क्योंकि हमें जो है 3 ग्राम का पता है और उसमें हमने 190 का making चार्ज जोडा था तो इसमें भी हम क्या करेंगे, 190 का मेकिन चार्ज जोडेंगे तो जैसे यह जोडेंगे, तो 4 रुपे 275 पैसा आ जाएगा, तो यह जो amount आया, हमारा making charge आया और making charge plus में चान्दी का दाम जब दोनों को जोडेंगे तो 6 रुपे 525 पैसा आ जाएगा अब इस पे जो है हमारा 3% का GST और add-on होगा तब जाके हमारा बराबर होगा तो 3% का GST और add-on करेंगे तो देख सकते हैं 6 रुपे 525 पैसे पे जब गुना करेंगे 3% तो परसेंट के calculation करने के बाद 0.19575 आ जाएगा तो यह amount क्या करेंगे 6 रुपे 525 पैसे पे हमने GST जब जोड दिया तो 6 रुपे 720 पैसा आ जाएगा तो यह जो हमारा आया यह क्या आया making charge चांदी के दाम GST सब को हमने जोड दिया तो हमें पता चल गया कि हमने 25 मिली ग्राम का दाम निका करेंगे साथ साथ तो अब यह मिली ग्राम और से लिगालना है 30.25 इससे करके बोलते हैं तो हमने निकालना है अब कैसे निकालेंगे आप यहाँ निकल के आया और जो जोलेस ने निकाला था उन्होंने अपने केल्कुलेशन की हिवाप से वह कितना निकल के आया था देह सकते हैं है आट सो तेहतर रुपए 69 पैसा 830 पैसा तो आप समझ सकते हैं कि इस हिसाप से कल्कुलेशन आप अच्छे से समझ गया होंगे कि 25 mg का हमने अलग से निकाला और 3 mg का हमने अलग से निकाला उसमें भी 190% का making charge जोड़ा और 3% GST जोड़ा और 25 mg में भी हमने 190% के making charge और 3% का GST सब कुछ सेम तरीके से जोड़ा तो हमारा amount निकल का आ रहा है 813.210 पैसे और उनके तरफ से जो सीधा 3.25 गुने में 90 करके और यहाँ पर यह जो amount आ रहा था तो यहाँ पर देख सकते है 873 रुपे 69 पैसा इस दोनों amount में जो different आ रहा है वो करीब 60 रुपे 48 पैसे का different आ रहा है इतने का घोटाला हो गया जो कि आपने एक छोटा सा क्या लिया यूनिट लिया इसलिए आपको कितना का घोटाला हुआ 60 रुपे का यही यूनिट अगर आप बड़े मात्रा में लेते तो इसमें आपका जाजा घोटाला हो सकता था तो इसलिए आप जागिए आप समझिए और उनकी बातों में मत आईए हमेशा ध्यान रखेगा कि GST आपका fix है अभी कोई बदलाब नहीं हुआ है 3% आपको देना है दिल्ली के साब से मैं बता रहा हूँ और उसके बाद making charge पे ही सारा कुछ यह लूट मार करते हैं making charge में आपको जाता ध्यान देना है जो भी जोलरी बनाते है उसमें चाहे additional making हो चाहे ना हो तब भी making charge उनका high होता है जो सोना या जो ring आप उनको बेचने जाएंगे चाहे आज खरीद के लाओ और दो दिन बाद बेचने जाओ उसमें आपका making charge काट लिया जाएगा यानकी वो minus कर देंगे सोचके देखे कि वो पुराना भी नहीं हुआ आपने पहना भी नहीं उसके बाद भी making charge क्या करते है minus कर देते हैं तो यही तो सारा घुटाला है फिर उसमें कुछ भी नहीं करेंगे किसी second percent को base देंगे और उसमें अलग से making charge जो है 25%, 12%, 190% जो है add on करके और उनको base देंगे यानकी इधर से भी कमाई उधर से भी कमाई और चार तरब से जो है कमाई ही कमाई कमाई ही कमाई इसलिए मैंने बोला कि सबसे ज़्यादा जो इस दुनिया में कमाते है वो जोलर्स कमाते है तो किन-किन बातों को हमें याद रखना है याद कर लिजेगा जब भी हमें सोना या चान्दी खरीदना हो तो हमें सबसे बड़ी दुकान में आने की जिनका trade value अच्छा है तो वहां से हमें purchase करना है कि वहां से already count होके calculate होके आपका रखा रहता है पचास हजार से उपर जब भी आप सोना या चान्दी खरीदारी करोगे तो उसमें भी आपका आधार और pen card अनिवारी है अब आपको देना ही हो जमिन खरीदो चाहे mutual fund में invest करो चाहे आप stock market में invest करो आपको आधार pen आप देना compulsory हो गया है एक वीडियो मैंने बोला था कि सोनार जो है आपके साथ किस परकार से घोटाला करता है सो सोनार से मेरा क्या मतलब था कि जो joyless होता है जो आपको सोना बेजते है पहले क्या होता था कि बनाने बाला ही बेचते थे गाउंग दियातों में लेकिन आप क्या होता है बनता कही और है बेचता कोई और है तो मैंने उनी को ही जो है सुनार बोला था आप समझे किसी particular वेक्ति को मेरा इंगित करना नहीं है कि मैंने आपको ही बोला कि किसी और को बोला है तो इसलिए आप उस बात को ज़्यादा माइंड ना करे और बस मेरा काम है यह आपको इंफर्म करना और आपको सही जानकारी देना अगर उसमें किसी भी परकार से कोई तुर्टिया होती है तो आप खुछ से भी सुधार सकते हैं आप सभी लोग जानते हैं कि यह चैनल जो है mutual fund के लिए है तो आपने देखा है यहापे jewelry में भी कुछ ना कुछ घोटाला होता है जमिन में कुछ ना कुछ घोटाला होता है और mutual fund में आपके सामने सब कुछ दिखता है आप इसमें भी बहुत लोग बोलते हैं कि इसमें भी scam होता है तो उनको तरीका नहीं पता है तो क्या करिए कि आप यदि mutual fund में invest करना है आपको 100 रुपे मंतली के साब से तो आप इसी प्रकार से SIP करना हो लंसम करना हो या फिर SWP लेनी हो best application का जो link है इसी वीडियो के description में दिया हुआ है 100 रुपे से आप minimum investment स्टार्ट कर सकते हैं आगे इसकी कोई भी limit नहीं है 798-222-0721 ये मेरा WhatsApp नंबर है यदि आपको अपना portfolio बनवाना हो या फिर investment से लेके कोई भी problem हो तो आप मुझे इसमें WhatsApp कर सकते हैं उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लिस वीडियो में अपने एक पैरा सा लाइक कर दीजेगा अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है